हालो प्रेंज वेलकम बैक इन माई यूट्यूब चैनल तो आज के इस वीडियो में आप लोगों बताने वाला किस तरह से आप गुगल प्ले अप्डेट आएट आए बहुत सारे चंज़ज आए हैं बहुत सार लोगों कंफ्यूजन आ रहा है बाई करने में तो मैं इस वीड आपके सामने पेज उपिन हो जायेगा उसके बाद आपको क्या करना है गो टू प्ले कंसोल पे कर देना है उसके बाद अगर आपने इमेल आईडी अपना लोगिन नहीं कर रहा तो लॉगिन करने के लिए बोलेगा तो आपका इमेल आईडी और पासवर्ड टाइप करके आ लेना है विडाओ टू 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 ट्ट वरिफिकेशन की आप ले कंसोल को भाइड नहीं कर सकते तो मैंने अलडी इमेल आईडी भी लोगिन कर रहा है उसके बाद इस तरह का प्याइज आता है जहां पिर आपको दो अप्शन आता है पहला आपसण यूर्सेल इडेंटी परिपिकेशन है वो फ्रेल हो जाएगा ठीक है परेंट काड़ों गरास इसको विरिफाइए नहीं कर सकते हैं अगर आपके पास कंपनी है रेइस्टर नहीं है ठीक है या तो आप एक डेवलोपर हो तो आपको यूर्ड सेल वाला एकाउंट वाई करना इसके अंद सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद आपको आपको अपना लेंग्विज सेलक करना जो की इंगली से हम लोग का तो इंगली समसलेक करेंगे उसके बाद कंट्री है तो कंट्री हम इंडिया से हैं इंडिया से इंडिया से करेंगे उसके बाद सब्सक्राइब करना है तो मुबाइल नमर जो भी आप टाइप करना है कहीं पर भी स्पेस नहीं देना है उसका को फोन पर क्लिक कर देंगे तो आपके पास ओटी पी जाएगा आपके मुबाइल नमर पे आपको यह पे डाल देना उसके आपका नमबर वेरिफाई हो जाएगा उसके बाद आपको next पे क्लिक कर देंगे तो next पे जोपे नोगा तो चली यह सब हम रियल फेल कर देते और जाते next पे आपको दिखा देते किस तरह का सो करता है तो फ्रेंज यहां पर देख सकते हैं चारी टेम मैंने फिल कर दिया है यहां पर नेम होगरा developer name डेवलपर नेम के अंदर आपना डाल सकते हो company का डाम डाल सकते हो इसमें कोई फर्क ने परता कुछ भी नाम आप डाल सकते हो ठीक है यूनिक नेम होना चाहिए उसका email id मैंने verify कर दिया है यह सचा लिक कर लिया है इसका email नमर भी मैंने verify कर दिया उसके बाद next मैं क्लिक कर देता हूं उसके बाद यहां पर option आता है select number of app तो more than 10 प्लिक कर देते हैं आप इस पर क्लिक कर देंगे और इस पर आपको I don't know इस पर क कर देंगे उसके बाद यहां पर कोन से केटेगरी के अंदर application अप पब्लिक करना चाहते है वह सब आता है option तो सभी को आपको tick कर देना है guys ठीक है आसा नहीं कि एक पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर time and condition को agree कर देना है दोनों वक्स पर क्लिक करना है and create account and pay पर क्लिक कर देना है तो काई यहां पर 25 डॉलर आपको पे करना है गूगल को तो आपका एकाउंट बाई हो जागा गूगल प्ले कांसोल एकाउंट उसके बाद unlimited application को पब्लिस कर सकते गूगल प्ले कांसोल के अंदर वन टाइम फीस आपको पे करना रहता है तो बहुत से लोग यहां प गूगल प्ले कंसोल एकाउंट बाई करके दूंगा ठीक है कोई स्कैम होगा नहीं होगा आपके साथ तो चली यहां पर बाई करके भी आपको लाइब दिखा देते हैं ताकि आप लोगों को भरोसा हो जाए तो चली एड़ न्यूंग कर देंगे यहां पर कार्ड नंबर औ आपको दे देना है और यहां पर फिल कर देना है तो चली यह सब हम फिल कर देतेंगा यहां पर तो गाइज यहां मैंने साइटेल्स फिल कर दिए उसका सेफ कार्ड पर क्लिक कर देते हैं उसका कुछ इस तरह का आपका अपसन आता है यहां पर क्लिक करना है पेमेंट करने क तो यहां पर देख सकते हैं हमारे अगाउंट वाई हो चुका है देख सकते हैं अगर आपको कोई प्रोलाम आता है तो जरूर मैसेज करें तो इसके आपका इंटी विरिफाइब करेंगे उसका आर्ल एड़ी में बीडियो पना रखा है आपको जरूर देखना है नहीं तो आपका विरिपिकेशन अगर दो से तीन बर फिल लोता है तो आपका एक वेडियो हो सकता ठीकले इसलिए आपको उस वीडियो सब्सक्राइब नहीं करना है उस तक आप identity verification complete नहीं करते हैं तो यहां पर देख सकती email भी आ चुका है जो आपने buy किया है one minute में तो guys finally हमने आपको बता आदक किस तरह अपना Google Play console account को आप buy कर सकते हो तो friends अगर आप Google Play console से related video देखना पसंद करते है चाहर को subscribe कर दिजिए एंड इस वीडियो को लाइक कर दिजिए एंड इस वीडियो को लाइक कर दिजिए और फें तैंकी सो मच चैन पाएं